Hello friends, mai hu rajan, स्वागत है आपका हमारे चैनल Rd boutique पर। आज भी हम लोग एक ब्लाउज़ की कटिंग देखने वाले हैं, लेकिन आज जो देखेंगे वो प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग होगी। मेजरमेंट आप सभी के सामने साढ़े तेरह इंच की इसकी लंबाई है, चेस्ट चौंतीस इंच का, कमर अट्ठाईस इंच, शोल्डर पुराने ब्लाउज पर साढ़े नौ इंच का, सामने का गला साढ़े छः इंच और पीछे गला साढ़े नौ इंच। यही शोल्डर जब आप बॉडी से नापते हैं तेरह चौदह इंच के आराम से आपको मिलेंगे, लेकिन चूंकि पुराना ब्लाउज़ है तो पुराने ब्लाउज़ का नाप और बॉडी नाप अलग होता है। ठीक है, इसको साइड करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे प्रिंसेस कट ब्लाउज में पीछे का पल्ला किस तरीके से काटना है। अब यहाँ पे चूंकि हमको सिर्फ पीछे का पल्ला काटना है, लेकिन फिर भी प्रोसेस तो पूरा करना पड़ेगा। एक सीधा निशान यहाँ पर लेंगे ऐसे। इसके बाद यहाँ पर हम लेंगे लंबाई। तो लंबाई में एक इंच का मार्जिन कंपलसरी है। साढ़े तेरह की जैसे यहाँ पर लेंथ है तो आप साढ़े चौदह का निशान लगाओगे। ठीक है, ये निशान आप दो जगह लगा लेंगे, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर, दोनों को बराबर मिला लेंगे। और यहाँ पर जो लेंथ हम ले रहे हैं इसको सीधा स्केल से मिला के यहीं पर शोल्डर का मेजरमेंट लेंगे। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर शोल्डर आपका साढ़े नौ है पुराने ब्लाउज पे, तो एक इंच का मार्जिन यहाँ पे भी ऐड करना पड़ेगा। ये साढ़े दस होगा, साढ़े दस का हाफ मतलब सवा पाँच। ये निशान भी दो जगह लगेगा, यहाँ पर भी सवा पाँच का लगा ले निशान, दोनों निशान आप सीधा मिला लें। ठीक है, इसके बाद आप लोगों के कमेंट्स होते हैं कि सर डीप गले में शोल्डर को हम गले की तरफ डाउन करते हैं। जी हाँ, बिल्कुल गले की तरफ डाउन करते हैं, इसीलिए आपको यहाँ पर आर्म होल लेने में प्रॉब्लम नहीं होती। जैसे चेस्ट चौंतीस है, मैंने बता रखा है कि आप चौंतीस में पाँच सवा पाँच पे लगा लेंगे, सवा पाँच पे निशान यहाँ पे सीधा लगा लो। लेकिन डाउन करने वाले प्रोसेस में क्या होता है, जैसे आप डीप गले के अलावा और कोई भी गला बना रहे हो तो पहले शोल्डर को डाउन करो भैया, उसके बाद आप आर्म होल लोगे, नहीं तो फिर छोटा पड़ेगा, है ना। ये प्रॉपर निशान आपको लगाना है। इसके बाद आप चेस्ट और कमर को नापोगे। बेसिक मेजरमेंट है, चेस्ट और कमर नापने के लिए आप चौंतीस है तो चौथा हिस्सा लोगे डायरेक्ट ये निशान, उसके बाद सिलाई मार्जिन, और नीचे आएंगे कमर पे, इसका भी चौथा हिस्सा लेंगे, अट्ठाईस कमर है, चौथा हिस्सा इसका ले लिए, एक इंच का आप डॉट ले लोगे और उसके बाद यहाँ पर भी सिलाई मार्जिन ले लोगे। ठीक है, ये इस प्रकार से निशानों को मिलाना है। अब वापस से हम आएंगे ऊपर के शेप में, ये निशान मिलाने के बाद अब चूंकि हम यहाँ पर पीछे का पल्ला बना रहे हैं, फिर भी हमको आर्म होल शेप को डाउन कर लेना चाहिए। क्यों? वैसे पीछे पल्ले में आर्म होल को डाउन करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, लेकिन फिर भी क्यों कर रहे हैं, ताकि वो जो पौने दो इंच का मेजरमेंट लेते हैं ना, वो ले सकें इस अंदर डाउन वाले निशान से, नहीं तो फिर आपको कंफ्यूजन हो जाएगा। तो ये इस प्रकार से यहाँ से पौने दो इंच का निशान सीधा सीधा पीछे पल्ले के लिए लेना, एक इंच का सामने पल्ले के लिए होता है और पौने दो इंच का पीछे पल्ले के लिए। तो हमको ज़रूरत क्या है, पौने दो इंच की। ये इस तरह से घुमा लेंगे। ठीक है, ये ये ऐसे डाउन करके जाता है, ये ध्यान रखना। अब आर्म होल का शेप तो हो गया। इसके बाद हम आएंगे नेक पर। नेक बनाने के लिए सबसे पहले आप शोल्डर को गले की तरफ डाउन करते हो। तो गले की तरफ डाउन करने के लिए आप यहाँ पर जैसे आधा इंच डाउन करना है, ये इस तरह से निशान लगाए, आधा इंच डाउन कर दिए। सवा दो इंच यहाँ पर भी हम गला ले लेंगे, सवा दो इंच का गला ले लेते हैं। अब पीछे का गला हमको साढ़े नौ रखना है तो सीधा साढ़े नौ इस तरह से नाप लेंगे, ठीक। उसके बाद ये स्केल से इस प्रकार से इस निशान को आगे बढ़ाएंगे और उसके बाद लेंगे इंची टेप, यहाँ पर फैलाव लेंगे गले का तीन इंच, सवा तीन इंच जो भी आप लेना चाहते हो निशान लगा लो। और स्केल से इस निशान को इस तरह से मिला के यहाँ पर जैसे आपको शेप देना है, पान गला, मटका गला या गोल गला, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, जो भी आप शेप देना चाहें यहाँ पर एक शेप क्रिएट करें गले का। और अंत में पीछे पल्ले के डॉट के बारे में डिस्कस करते हैं, ठीक है। ये हो गया। अब यहाँ पर ये जो शेप हमने क्रिएट किया ये इस प्रकार से आप यहाँ पर शेप क्रिएट कर दो पान गले का। अब उसके बाद यहाँ पर डॉट की बात करते हैं, तो डॉट की दूरी ये जो होगा ये सवा चार इंच सफिशेंट है, सवा चार का निशान लगा लो। और डॉट की जो ऊंचाई है ये चार इंच सफिशेंट है, तो चार इंच का निशान यहाँ पर लगा लो, ठीक है। ये निशान हम इस तरह से इसको मिला लेंगे। पीछे पल्ला हमारा पूरी तरह से रेडी है, इसको हमको काट के निकाल लेना है। फिर इसके हिसाब से मैं सामने पल्ले की कटिंग बता रहा हूँ कि किस किस तरह से करना है। पहले इसको फटाफट तो देखिए इस प्रकार से हमने पीछे पल्ले को काटा। अब हमको एक अलग से पेपर चाहिए ताकि हम प्रिंसेस के सामने का शेप दे सकें, ठीक है। तो अभी इसी को रख करके हमको बनाना है। जिन जिन लोगों को हमसे पेपर कटिंग वगैरह मंगाना है, आप डिस्प्ले पे जो व्हाट्सअप नंबर चल रहा है उस पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट फिटिंग गारंटी के साथ आप लोग पेपर कटिंग्स मंगा सकते हैं। चाहे आप जिस तरह के भी ब्लाउज़ चाहते हो, जो भी साइज़ आपको चाहिए वो आप व्हाट्सअप पर पूरा डिटेल ले सकते हो। कैश ऑन डिलीवरी पे आप पेपर कटिंग्स को मंगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये वाला जो निशान है इसको इस तरह से पूरा छाप लेना है आपको। पीछे पल्ले का जो निशान रहेगा वो एक्यूरेट आपको लेना है यहाँ पर। उसके बाद बाद में मार्जिन वगैरह ऐड करना है। और ध्यान रखना कि जो आप पेपर यूज़ कर रहे हो ना निशान लगाने के लिए, इसमें इतना ही ध्यान रखना कि थोड़ा ऊपर रखा है हमने पीछे के पल्ले को, एकदम नीचे से नहीं रखना है, क्योंकि हमें सभी तरफ मार्जिन ऐड करना है ना, तो बीच में रखा गया है, ठीक है। ये चीज़ आप समझ पा रहे होंगे जो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। और उसके बाद ये पूरा प्रॉपर आप शेप ले लें, निशान लगा लें और फिर इस पीछे के पल्ले को उठा सकते हैं, इसका कोई काम नहीं है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, पीछे पल्ला उठाने के बाद ये आर्म होल को सेट करेंगे। ये सामने पल्ले के हिसाब से आर्म होल को सबसे पहले घुमा लिए, है ना, क्योंकि ये पौन इंच अंदर गहरा रहता है सामने के पल्ले में। अब इसके बाद दूसरा चीज़ हम यहाँ पर इसका गला भी तैयार कर देते हैं। सामने का जो गला है वो साढ़े छः इंच हमको बनाना है, तो साढ़े छः इंच का निशान लेंगे। पहले गले की ऊपर की जो चौड़ाई है वो ले लेंगे सवा दो इंच की, और नीचे गहराई जो है साढ़े छः इंच की, तो साढ़े छः इंच यहाँ पर निशान हम इस तरह से ले लेते हैं। उसके बाद स्केल लेंगे, स्केल से इस निशान को आगे बढ़ाएंगे, ये ऐसे, ठीक है। और ये नीचे फैलाव ढाई इंच का लेकर के स्केल से इस निशान को इस तरह से मिला लेना है। फिर हम यहाँ पर राउंडिंग शेप दे देंगे। तो यहाँ पर भी आपकी मर्ज़ी है आप कौन सा शेप देना चाहते हैं। यहाँ पर सिंपल शेप गोल गले का दे देते हैं। अब चूँकि हमको इसको प्रिंसेस कट का बनाना है, अभी भी आप जो चाहें इसको बना सकते हैं क्योंकि अभी तक हमने इसमें कुछ किया नहीं है। नॉर्मल प्रिंसेस कट ब्लाउज़ बनाना है जिसमें बेल्ट ना हो, तो वो बनाना बेहद ईजी है। कैसे क्रिएट करेंगे, सबसे पहले आप डॉट लेंगे। डॉट मतलब कि जो नॉर्मल ब्लाउजेज में डॉट होता है, इसमें डॉट नहीं रहता। प्रिंसेस कट ब्लाउज में इसमें पफ क्रिएशन होता है। यहाँ पर सवा चार इंच का डिस्टेंस, ये इस तरह से, यहाँ पर भी थोड़ा ऊपर आकर के एक बार और दो जगह पे ये निशान लगाना है, निशानों को मिला लेना है, ये ऐसे। अब ये निशान आपने मिलाया, उसके बाद आप क्या करोगे, डॉट शोल्डर से कितने दूरी पर है वो देखोगे। तो जैसे मान लो दस पे है तो आप साढ़े दस का निशान लगाओगे, साढ़े दस पे है तो आप ग्यारह का लगाओगे, आधा इंच ऐड करके, ये हमेशा मैं बोलता हूँ। उसके बाद यहाँ लगभग एक इंच ऊपर से ये ऐसे आप राउंडिंग शेप घुमाना चालू करोगे। किधर घुमाना चालू करोगे, आर्म होल की तरफ। तो ये जो शेप है आपका, ये इस तरह से आर्म होल की गोलाई पर, जो पहली गोलाई है सामने पर लेके उस पर ले जाके मिला देना, जहाँ से गोलाई घूमना स्टार्ट हुआ है। अब इसके बाद यहाँ पर देखो, ये निशान थोड़ा हमने आगे बढ़ाया। क्यों बढ़ाए हैं और किस तरह से इसका पफ क्रिएशन करना है वो भी मैं बताता चलता हूँ। यहाँ पर आपको पफ क्रिएट करने के लिए नीचे आपको एक इंच यहाँ पर लेना पड़ेगा, ये ऐसे, ठीक है। ये निशान आगे इस तरह से ले लें। अब यहीं पर आप डिस्टेंस देखेंगे कि आपको कितने इंच का पफ क्रिएट करना है यहाँ पे। तो जैसे मान लो कि आप यहाँ से दो इंच ले रहे हो, क्योंकि छोटा साइज़ है, कोई बहुत ज़्यादा इसमें रिक्वायरमेंट है नहीं, दो इंच ले लें, दो इंच में बैठ जाएगा पफ आपका, ठीक है। ये दो इंच लेकर के आप क्या करोगे, वो स्केल से निशान सीधा मिला दोगे, ये जो लाइन है दोनों को इस तरह से मिला दो सीधा। अब चूंकि यहाँ से आपका दो इंच का कपड़ा निकलेगा, यहाँ पर आप इसको कर्व शेप भी दे सकते हो इस तरह से। कर्व में ज़्यादा अच्छा फिटिंग आएगी, और क्योंकि जितना राउंड शेप होगा उतनी फिटिंग बेहतर होगी, है ना। तो जैसे दो इंच का कपड़ा हम यहाँ से निकाल रहे हैं, तो वो दो इंच का कपड़ा हमको आगे ऐड करना पड़ेगा, मतलब दो इंच मार्जिन देना पड़ेगा। तो वो उधर देंगे, इस साइड में दो इंच ऐड कर दिए।
अब केवल यहीं दो इंच ऐड करने से काम तो बनेगा नहीं, ऊपर में भी हमको यहाँ पर मार्जिन ऐड करना पड़ेगा। तो पौना इंच मार्जिन इधर ऐड कर देते हैं। ये मार्जिन क्यों भाई, क्रॉस पट्टी जो है प्रिंसेस की और कटोरी जो है वो एक दूसरे से फिट तो होगी ना, उसके लिए। तो ये मार्जिन ऐड करने के बाद ये निशान को भी इस तरह से सीधा मिला लेना, ठीक है। अब ये जो निशान है ये हमने मिला लिया, आपका ये निशान ये इस तरह से मिल गया। अब इन निशानों को तिरछे शेप में मिलाना है। सामने प्रिंसेस कट की ये खास बात होती है कि आपको इसको इस तरह से मिलाना रहता है, ये देखिए, ठीक है ना, ये ऐसे। और ज़्यादा आपको इसमें पफ क्रिएट करना या शेप का दिक्कत आपको लगता है तो आप क्या कर सकते हो, इस साइड भी आधा पाव इंच का मार्जिन दे करके इसको भी थोड़ा सा तिरछा शेप दे सकते हो, ठीक है, ये ऐसे। तो फिर वो चारों तरफ से मतलब पफ क्रिएट करेगा और अच्छा शेप आपका बन के आएगा, ये ऐसा। तो चलिए अब इसको भी काट के निकालते हैं फटाफट से। तो इस तरह से आपको पूरा कटिंग करके इसको निकालना है, ठीक है। तो ये था एक नॉर्मल प्रिंसेस कट ब्लाउज़ की कटिंग, इस तरह से आपको करनी है। और इसमें भी मैं आस्तीन कटिंग को नहीं बता रहा हूँ क्योंकि सभी तरह के ब्लाउज़ों में एक ही आस्तीन लगता है, ऐसा नहीं है कि आपको अलग-अलग पैटर्न्स में अलग-अलग आस्तीन काटने की ज़रूरत पड़ेगी। आस्तीन कटिंग के ऊपर मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियोस दे चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो प्ले स्टोर से Dileep tailors mobile app download करना, वहाँ पर आपको हज़ारों ऐसी वीडियोज़ मिलेंगी जो आपके बहुत काम आ सकती है। और जिन जिन लोगों को पेपर कटिंग्स वगैरह मंगाना है, चाहे वो प्रिंसेस कट हो, चाहे कटोरी ब्लाउज़ हो, चाहे बेल्ट ब्लाउज़ हो, आप लोग मंगा सकते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। बाकी मैं rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।